Hello friends, I am Rahul and welcome to the channel ECLE। स्वागत है आपके इस चैनल पर ECLE की। एवरीबॉडी कैन लर्न इंग्लिश, हर कोई अंग्रेजी सीख सकता है। और आज हम पढ़ने वाले हैं pronoun. pronoun एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है स्पोकन के पर्पस से और जो सेंटेंस बनाने के पर्पस से। It is the very useful topic for you. So आज हम pronoun पढ़ेंगे और यह बहुत ही ज़्यादा आपके लिए लाभदायक होगा, बेनिफिशियल होगा for the making the sentences, for the spoken sentence. So before starting this video please subscribe this channel. यदि आप नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस, अ, घंटी वाला बटन दबा लें और पर क्लिक कर लें ताकि जो नई वीडियो है आप तक पहुंच पाए। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को pronoun की। सो pronoun में देख लो, अब मैंने टेबल बनाई है, आप लोग देख सकते हो। इसी टेबल को हमें समझना है और हमें यूज़ करना है। बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने आपको पहले से बता चुका हूँ, लेकिन मैंने, अ, बताया नहीं था pronoun है कि क्या है, लेकिन मैं अपन मैं पढ़ा चुका हूँ आपके लिए। फिर भी मैंने सोचा pronoun पढ़ा दूँ। कुछ एडवांस चीज़ें जो इम्पोर्टेंट है, जैसे ऑब्जेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव है या पजेसिव pronoun है, ये मैं आपको बता सकता हूँ और मैं आपको इसमें बताऊंगा। सो pronoun की क्लास में हिंदी में हम क्या बोलते हैं, इसे सर्वनाम बोलते हैं शायद, जो हम नाउन की जगह यूज़ करते हैं। तो इसमें देख लो, सबसे पहले फर्स्ट पर्सन, अ, पर्सन है, फिर सब्जेक्टिव केस है, ऑब्जेक्टिव केस है, फिर पॉजिटिव केस दो प्रकार के इसमें, पॉजिटिव एडजेक्टिव, पॉजिटिव pronoun. तो एक चीज़ तुम्हारे आपके दिमाग में घूम रही होगी, पॉजिटिव क्या है, पॉजिटिव क्या है और केस क्या है, ठीक है। तो पॉजिटिव मीन्स होता है अधिकार सूचक, अधिकार सूचक, जैसे, अ, my, our, your, his, her, its, their. तो इसमें अधिकार, जैसे my car, my pen, जो मेरा my car, my pen, my wife, my mother या our mother, तो जिसमें अधिकार हो, अधिकार सूचक हो, उसे हम अधिकार। पॉजिटिव pronoun भी इसी, इसी प्रकार है। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम सबसे पहले इस टेबल में देखें, बहुत ध्यान से देखना, और मेरा अनुरोध है कि इस क्लास को आप बिल्कुल लास्ट तक देखें, कोई भी चीज़ मिस ना हो, ताकि आपको किसी प्रकार की कन्फ्यूज़न ना हो। तो मेरा अनुरोध है कि कृपया इस क्लास को आप लास्ट तक जरूर देखें। आज हम केवल और केवल इसमें हम टेबल समझेंगे, ओके। तो सबसे हम, सबसे पहले हम देखते हैं पर्सन में, तो तीन पर्सन होते हैं, आपको पता है, थ्री टाइप पर्सन होते हैं। क्या फर्स्ट कौन सा है? First person, second person and third person. Case है सब्जेक्टिव केस, जो हम सब्जेक्ट की तरह हम, अ, सब्जेक्ट की जगह हम जो यूज़ करते हैं उसे हम सब्जेक्टिव केस कहते हैं। जैसे I, we, you, he, she, it, they, जो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, चीज़ है objective case, objective case, okay. तो ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? Me, us, you, him, her, its, them, ये ऑब्जेक्टिव केस। मैं पॉजिटिव केस आपको बता चुका हूँ, जो my, my, our, your, his, her, its और देयर। और पॉजिटिव केस में mine, our, yours, his and hers and their, इसका भी यूज़ होता है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हमें कहाँ तक ये हमें टेबल याद रखनी है, तो क्योंकि जो हम अब हम सेंटेंस बनाएंगे उसमें ऑब्जेक्ट भी आएगा। अभी तक जो हम सेंटेंस बनाते थे, जो अभी तक हमने जो सेंटेंस बनाए हैं और बनाने सीखे हैं, उसमें हमने ऑब्जेक्ट केस का यूज़ नहीं किया, ऑब्जेक्ट का केस या ऑब्जेक्ट यूज़ नहीं किया। लेकिन अब हम ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे तो ऑब्जेक्ट कोई वस्तु भी हो सकती है या कोई नाउन pronoun भी हो सकता है। ओके, जैसे मैं उदाहरण मैं आपको बताऊं कि मैंने उसे पेन दिया, मैंने उसे पेन दिया, तो मैंने तो क्या होगा, I gave pen उसे, उसे मीन्स क्या होता है, ही, तो ही का फॉर्म क्या हो जाता है, हिम हो जाता, हो जाता है ऑब्जेक्टिव फॉर्म। तो ऐसे हमें याद रखना है। तो देख लो फिर से एक बार मैं बता दूं कि पर्सन में तो हम पहले अगर, अ, फर्स्ट पर्सन की बात करेंगे, आपको याद रखना है फर्स्ट पर्सन दो होता है, आई और वी क्या होते हैं, फर्स्ट पर्सन होता है। क्या होता है, फिर से बोलो, आई और वी क्या होते हैं, फर्स्ट पर्सन होते हैं। ओके, तो हम आई के हम याद करते हैं, हमें समझना है, तो आई, मी, माय और mine. I, me, my, mine, बोलो मेरे साथ, I, me, my, mine. Okay, याद हो गया। अब बी देखो, बी, आस, योर और नहीं, we, us, our and ours. फिर से देखो भाई, we, us, your and ours. Okay, our and ours. Okay, फिर से बोलो, we, us, our and ours. Okay, आ गया, आ गया, आएगा, आएगा। ओके, अब सेकंड पर्सन में सिर्फ और सिर्फ क्या है, यू है, तो you, you, your and yours. फिर से बोलो, you, you, your and yours, you, you, your and yours. इसी क्लास में आपको याद हो जाएगा। ओके, अब थर्ड पर्सन की हम बात करें तो he, she, it third person, तो मेरे साथ बोलो, he, him, his, his, he, him, his, his. फिर क्या होगा, she, her, her and hers. Okay, it, it, its. ध्यान रखो पजेसिव pronoun का जो, अ, इट का होता नहीं है पजेसिव pronoun. फिर याद करो they, them, their and theirs. यह टेबल है, आपको सेंटेंस में हमें यूज़ करना है और बनाना है। तो मैं कह सकता हूँ कि एक प्रकार की इंट्रोडक्शन क्लास आपकी हो सकती है और I hope आप लोग समझ गए होंगे कि हमें pronoun का यूज़ कैसे करना है, इस टेबल को याद कैसे करना है। अगर आप इस टेबल को याद नहीं कर पा रहे हैं तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, आपको आगे अपने आप हो जाएगा। और इस वीडियो को आप सेव कर लेना स्टार बनाकर, और जब मैं ऑब्जेक्टिव फॉर्म में पढ़ाऊंगा, ऑब्जेक्टिव बताऊंगा कि ऑब्जेक्ट कैसे आएगा, तो आप फटाक से इस वीडियो को रिपीट कर सकते हैं अगर समझ में आए तो। अभी समझ में ना आए तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ओके। आप आगे सेंटेंस में बनाना आपको सिखाऊंगा, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे होगा, ठीक है। तो जैसा मैं बोलूं, अगर मैं एग्जांपल के तौर पर मैं अगर इसका यूज़ बताऊं टेबल का, तो मैंने लिखा, मैंने ऑब्जेक्टिव केस में मैं ज़्यादातर ध्यान दे रहा हूँ क्योंकि अभी ऑब्जेक्टिव पढ़ाना है। ये तो पढ़ा चुका हूँ, माय your your, जो आपने देखा होगा एडवांस वाली जो टू बी वर्ब की एडवांस क्लास थी तो मैंने बताया था हमारी कार, अवर, हमारा, मेरा, तुम्हारा, योर, इसकी हिंदी मीनिंग बताई थी। और जो पजेसिव pronoun है ये रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसको ज़्यादा ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर ये कब यूज़ होता है, जब हम कंपटीशन वगैरह पढ़ रहे हो या फिर जर्नल के लिए हम यूज़ करते हैं। लेकिन अगर स्पोकन के पर्पज़ से तो आपको यहाँ तक याद रखनी हो इस टेबल को, स्पोकन के पर्पज़ से। इसको ही बता दूंगा, ये रिपीट रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए हम यूज़ करते हैं पॉजिटिव pronoun को। रिपीटेशन को अवॉइड, सेंटेंस को अगर हम रिपीट नहीं करना हो तो हम पॉजिटिव pronoun का यूज़ कर कर सकते हैं। तो जैसे हम बोले कि हमारा घर अच्छा है या फिर हमारा घर सबसे अच्छा है, तो इसमें कर सकते हैं, मैं ज़्यादा इसमें ध्यान नहीं देता हूँ, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ तक हमें याद रखना है इस टेबल को, क्योंकि ये तो भैया यूज़ होगा ही होगा, ऑब्जेक्टिव केस इसका यूज़ होगा ही होगा, तो आपको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। और अगर इस वीडियो को समझ नहीं आया बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को सेव करना अच्छी तर, अच्छी तरीके से इसका स्टार बना लेना कि जब मैं ऑब्जेक्टिव केस बताऊं तो आपको इस वीडियो को रिपीट कर लेना है, और जब आपको इस वीडियो को आप रिपीट करोगे तो आपको सेंटेंस बनाने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। सो, ये आपकी pronoun की क्लास थी। आपको ये क्लास कैसी लगी, आ, कोई कंफ्यूजन हो तो please tell me in comment box, और किसी भी प्रकार के सवाल हो तो आप आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। और जो चैनल है ECLE है, एवरीबॉडी कैन लर्न इंग्लिश का एक Telegram Channel, उसको ज्वाइन करें। उसमें आपके जितने भी क्वेश्चन हो, जितने भी आपके डाउट्स हो, तो मैं उस पर डाउट क्लियर करूँगा, वीडियो बना के करूँगा, या आप मुझे पर्सनल कॉल भी कर सकते हो। पिछली वीडियो मैंने अपना नंबर भी दिया था और मैं कई बार आपको नंबर दे चुका हूँ। सार्वजनिक नंबर पर six two six four three six zero seven seven six, ये मेरा नंबर है। व्हाट्सअप नंबर भी आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। अगर मैं आपका कॉल पिक ना करूं तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आपके क्वेश्चन मुझे भेज सकते हैं, जो भी आपकी डाउट्स हों तो मैं वीडियो में क्लियर करने का प्रयास करूंगा pronoun की क्लास में। तो आपकी क्लास कैसे लगी please tell me in comment box. और यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप लास्ट तक इस वीडियो को देख रहे हो तो मेरा सजेशन है कि कृपया आप इंट्रोडक्शन क्लास से इस वीडियो को देखें, ताकि जब आप सेंटेंस बनाओ तो आप बहुत ज़्यादा अच्छा फील करें और आपको पूरी तरीके से समझ में आए कि हमें सेंटेंस बनाने कैसे कैसे रिकॉर्डिंग करनी है, कैसे हमें प्रैक्टिस करनी है। Everything I have told you in the video. Okay, so यह क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आज के लिए इतना ही। Till then take care, thanks for watching. अपना खूब ख्याल रखें।